दोस्तों बहुत ही ज़्यादा ठंड के कारण इस चिडिया के दोनों पेर इस लोहे की रोड़ पर बुरी तरह चिपक गए थे और ये पिछले एक घंटे से अपने पेरों को यहां से चुडाने की कोशिश कर रही थी इतने में यहां पर यह भला आदमी आ जाता है और जब य इस चिडिया को ऐसे फड़ फड़ाते हुए देखता है तो यह उसे पकड़ लेता है क्योंकि इसे शुरुआत में तो कुछ भी पता नहीं चल रहा था कि आखिर ये चिडिया ऐसा क्यों कर रही थी फिर जब वो अपने हातों को इसके पेरों पर टच करता है तो उसे पता चलता है कि ठंड की वज़े से इस चिडिया के दोनों पेर यहां पर चिपग गए है फिर ये आदमी उस चिडिया के दोनों पेरों को अपने हातों से धग देता है जिसके कारण थोड़ी ही देर में उस लोहे की रोड का टेंपरेचर एकदम नॉर्मल हो जाता है और चिडि